Shri Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि छठ पूजा के दौरान आप लोगों को क्या-क्या कार्य नहीं करने चाहिए। कार्तिक मास की शुक्ल चतुर्थी को छठ महापर्व मनाया जाता है। नहाए खाए के साथ छठ पूजा आरंभ करी जाती है। छठ पर्व या छठ कार्तिक शुक्ल पक्ष को मनाया जाने वाला एक हिंदू त्यौहार है। इस दिन सूर्य भगवान की उपासना करी जाती है और सूर्य भगवान की छोटी बहन छठी की उपासना भी की जाती है। इस दिन nirjal vrat रखती हैं जो महिलाएं होती हैं और अपने पुत्र की या पुत्री की लंबी आयु की भगवान से प्रार्थना करती हैं। मगर आप लोगों को पता होना चाहिए है कि इसमें जो सूर्य भगवान की छोटी बहन छठ मैया होती है उनकी उपासना की जाती है। इनके बारे में माना जाता है कि यह बड़ी दुलाली होती हैं और छोटी-छोटी बातों पर नाराज हो जाती हैं। इसलिए छठ पूजा के दौरान आप लोगों को कई सारी बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। छठ का व्रत करने वाले को कभी भी बुरा भला नहीं कहना चाहिए। ऐसा करने से पूजा पाठ का पूर्ण लाभ आप लोगों को नहीं मिलेगा। छठ का प्रसाद जहां भी बन रहा हो वहां भोजन नहीं करना चाहिए, इससे पूजा अशुद्ध मानी जाती है। छठ मैया की मनौती को नहीं भूलना चाहिए, जो मनौती हो उससे समय पर पूरा कर लेना चाहिए। छठ मैया को जो आप प्रसाद चढ़ाएंगे उस प्रसाद को पैर से नहीं लगाना चाहिए और सूर्य को अर्घ देते समय चांदी, स्टील, शीशा या फिर प्लास्टिक के बने हुए बर्तनों या फिर लोटे का प्रयोग वर्जित दिया गया है। अर्घ पर चढ़ाए जाने वाले प्रसाद को तैयार करने वाले को तब तक कुछ नहीं खाना चाहिए जब तक कि प्रसाद तैयार ना हो जाए। छठी मैया का प्रसाद बनाते समय पूरी पवित्रता का ध्यान रखना चाहिए। हाथ पैर धोकर प्रसाद को तैयार करें। इस दौरान कभी भी मांस मदिरा का सेवन नहीं करने चाहिए। मन में बुरे विचार बिल्कुल भी नहीं रख, रखने चाहिए और साथ ही साथ आप लोगों को किसी की भी कभी भी बुराई नहीं करनी चाहिए है छठ के पर्व के दौरान। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Shri Home Remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।